नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 11 जनवरी 2023 से जिंदगी का गणित पूरी तरह से बदलने वाला है। मित्रों, आखिर किस्मत आपको क्या रंग दिखाएगी, भाग्य साथ देगा या नहीं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो बहुत खास होने वाली है मित्रों। आइए सबसे पहले अगर हम नजर डालें पंचांग पर तो 11 जनवरी को बुधवार का वार है, साथ में पौष मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और मित्रों मघा नक्षत्र है। और आप सभी को बता देते हैं कि आयुष्मान और सौभाग्य नामक योग का निर्माण हो रहा है, जो कि बड़ा ही शुभ योग है मित्रों। और वहीं अगर सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य धनु राशि में विराजमान रहेगा, तो दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह सिंह राशि पर संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां बरतना पड़ेगी, किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल एवं नक्षत्रों की चाल पर हम आपको बताने वाले हैं। तो हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने में कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। तो चलिए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि मनुष्य को उसके भाग्य का फल उसके कर्मों के अनुसार मिलता है, अर्थात जो हमें आज के समय में प्राप्त हो रहा है। मित्रों, हमने अतीत में कुछ ऐसे कर्म किए होंगे जब वर्तमान में हमें अच्छे और बुरे दिन देखने पड़ रहे हैं, क्योंकि जैसा जिसका कर्म होगा वैसा ही उसका फल होगा। यदि आपने अच्छे कर्म किए होंगे तो वर्तमान में सुख मिलेगा और बुरे कर्म किए होंगे तो सिर्फ दुख ही दुख मिलेगा। तो गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा और कर्मों को हमेशा सुधारिएगा मित्रों, अच्छे कर्म कीजिएगा। तो आइए अब बात करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, इस वक्त जीवन में जो परेशानियां चल रही है उन परेशानियों के बारे में सोचते रहने और तिल का ताड़ करने की आदत आपके नैतिक ताने बानों को कमजोर कर सकती है।
इसलिए तिल का ताड़ बिल्कुल भी ना बनाए। परेशानियां चल रही है तो उन परेशानियों के बारे में ज़्यादा सोच सोच कर स्वयं को नकारात्मक बनाने से भी आपको बचना है मित्रों। जीवन साथी से पैसों से जुड़े किसी मुद्दे को लेकर बहस होने की पूरी आशंका है, इसलिए रिश्ते को बड़ी मधुरता से आपको संजोए रखना होगा मित्रों, क्योंकि जीवन साथी से जुड़े किसी मुद्दे को लेकर अगर बहस हुई तो बहस में आपका जीत पाना मुश्किल होगा और यह बहस घर की शांति को खराब कर देगी। आपकी फिजूल खर्ची पर आपका साथी आपको लेक्चर दे सकता है, लेकिन मित्रों आपके जीवन साथी की बात भी सही है। आपकी यह जो पैसे उड़ाने की आदत है, यही आदत किस दिन आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकती है। इसलिए अपने जीवन साथी की बातों को अनसुना ना करें। यदि वे आपको कुछ सलाह दे रहे हैं तो उनकी सलाह मानिए मित्रों, और बच्चों से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए थोड़ा सा समय अलग से निकालें, क्योंकि संतान आपकी अपनी है। यदि आप वक्त नहीं देंगे तो कौन वक्त देगा मित्रों। इसलिए संतान की थोड़ी सी संगति पर भी नज़र रखना है और उनकी बातों को सुनना और समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। प्यार के मामले में आप गलत समझे जा सकते हैं। आपका आत्मविश्वास आपकी पेशेवर ज़िंदगी में खास असर छोड़ेगा और यह दूसरों को आपका नज़रिया समझाने और उनकी मदद हासिल करने में कारगर होगा। मित्रों, आत्मविश्वास की कमी बिल्कुल भी नहीं है आप में, लेकिन अति आत्मविश्वास बिल्कुल भी मत रखिएगा, क्योंकि अक्सर अति आत्मविश्वास ही बने बनाए कामों को बिगाड़ देता है। कर्मकांड, हवन, पूजा पाठ आदि का आयोजन घर में करें, इससे घर में सकारात्मक ऊर्जाएं निवास करती है और जीवन धन्य होता है। मित्रों, शादी सिर्फ एक छत के नीचे रहने का नाम नहीं है। जीवन में ध्यान रखिएगा कि ये जो आप अपने पार्टनर को, अपने जीवन साथी को दबा कर रखते हैं, कहीं यह दबाव आपके रिश्तों को खंखोल ना दे। इसलिए दोनों एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें। शादी का मतलब रहता है सात जन्मों तक जुड़े रहना मित्रों, इसलिए अपने प्रेम की कद्र करें, अपने जीवन साथी का सम्मान करें। एक दूसरे के साथ कुछ समय बिताना भी जरूरी है। कामकाज से थोड़ा सा छुट्टी लीजिए और समय दीजिए। चांदी का कड़ा धारण करना आर्थिक स्थिति को बेहतर करेगा। जिन जातकों के जीवन में आर्थिक स्थिति से संबंधित समस्याएं हर वक्त बनी रहती है, पैसा नहीं आता है, चांदी का कड़ा धारण कीजिए, जीवन में सब कुछ बेहतर होगा। दोस्तों का रुख सहयोगी रहेगा और वे आपको खुश रखेंगे। जहाँ जहाँ से आप मदद प्राप्त करने की सोचेंगे मित्रों, वहाँ वहाँ से आपको मदद आसानी से मिलेगी। वहीं खुश रखेंगे, लोग मदद करेंगे। पैसों की कमी घर में कलह की वजह बन सकती है।
और कई बार आपको यह चेतावनी दी है, समझाया भी है मित्रों कि पैसों को थोड़ा सा बचा कर रखें, फिजूल खर्ची बिल्कुल ना करें, लेकिन फिर भी आपकी यह आदत नहीं छूट रही है। ऐसी स्थिति में अपने घर के लोगों से सोच समझ कर बात करें, उनसे सलाह लें, नहीं तो मित्रों आने वाले समय में आपके लिए यह मुसीबत बहुत बड़ा झमेला खड़ा कर सकती है। बच्चों से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए थोड़ा सा समय अलग से निकालें। और मित्रों, प्यार की कमी आपको महसूस हो सकती है, थोड़ा सा समय अलग निकालना है। पेशेवर तौर पर अपने अच्छे काम की पहचान आपको मिल सकती है। लोग आपसे जुड़ने में बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाएंगे, लेकिन आपको उनकी बातों का आदर करना है, सम्मान करना है। वही मित्रों, अपने विवेक का इस्तेमाल करते हुए ही घर के लोगों से बातें करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो बेवजह के झगड़ों की वजह से आपका समय खराब हो सकता है। इसलिए घर के लोगों से बातें करना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि कभी-कभी होता है मित्रों कि घर परिवार में कुछ ऐसी बातें, घटनाएं घटती है जिनका विवेक से इस्तेमाल करते रहना बहुत ज़रूरी होता है। आपका समय खराब हो सकता है लेकिन ज़िंदगी नहीं। किराने की खरीदारी को लेकर जीवन साथी से तकरार थोड़ी सी मुमकिन है। जीवन साथी आपसे लाने को कुछ और कहेगा और आप लेकर कुछ और आ जाएंगे, जिसकी वजह से तनाव का माहौल घर में बन सकता है। मित्रों, आप लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। एक बात का ध्यान रखिए, इस समय के अंतराल में आप बहुत ही ज़्यादा लापरवाही बरत रहे हैं। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कुछ चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय। मित्रों, यदि आप अपनी किस्मत खोलने की चाबी प्राप्त करना चाहते हैं तो एक बहुत ही सरल एवं दिव्य उपाय है। कोई भी चाबी लीजिए, उसे मंगलवार या गुरुवार को किसी भी धार्मिक पुस्तक में पहले पेज के बीच में रख दें। हर दिन एक एक पेज चाबी को आगे करते रहें। मित्रों, पहले दूसरे पेज में रखा, कल तीसरे और चौथे पेज में रखा, ठीक इसी प्रकार आगे बढ़ाते रहिए। जब धार्मिक किताब पूरी हो जाए तब उस चाबी को निकालकर किसी कागज़ में लपेटकर हमेशा के पास रखें। यह चाबी आपकी किस्मत का ताला खोल सकती है। और मित्रों, एक उपाय यह भी है कि यदि किसी शत्रुओं को द्वारा किए गए किराए का भय रहता है या किसी को बार-बार नज़र लगती है तो अपने हाथ में रक्षा सूत्र अर्थात कोई काला धागा लेकर ओम नमो हनुमंता ब्रिज का कोठा जिसमें पिंड हमारा बैठा, ईश्वर कुंजी ब्रह्मा वाला, इस घंट पीठ का यंती हनुमंत रखवाला, इस मंत्र का 21 बार जाप कर इस रक्षा सूत्र पर फूंक मारे और दाएं हाथ पर बांधे।
मित्रों, जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, कोई नज़र नहीं लगेगी, जीवन सुखी से व्यतीत होगा। एक बार और हम आपको मंत्र पढ़कर बता देते हैं। ओम नमो हनुमंता ब्रिज का कोठा, जिसमें पिंड हमारा बैठा, ईश्वर कुंजी ब्रह्मा वाला, इस घट पिंड का यति हनुमंत रखवाला। इक्कीस बार जाप करें। तो वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़।